बीएस एजुकेशनल महा विद्ध्याले लखनव विश्य विद्ध्याले से समबध छात्र छात्राओं के लिए उत्क्रष्ट शिक्षर संस्थान बीए, एमी, बीकॉम, एम्बीए वा अनिकोर्सेस के लिए आज ही समपर करें खैराबाद, बिस्वारोड, पकरिया, सीतापुर, सत्थ 2023 के लिए प्रवेश प्रारंब यूपी के सीतापुर में एक खंड शिक्षा अधिकारी के खिलाब जले की शिक्षकों ने मोर्चा खोल दिया है खंड शिक्षा अधिकारी सिधौली और सिक्षकों के बीच लगतार तनाव बढ़ता जा रहा है प्रात्मिक शिक्षक संग ने खंड शिक्षा अधिकारी के कारियों की जाच कराने की मांग भी उठाई है शिक्षक संग मामले को लेकर बुद्वार को बियस से अखलेश प्रिताब सिंग से मिलेगा और जरूरत पड़ी तो जिलादिकारी वा शासन इसतर तक आवाज पहुचाएं जाएगी शिक्षकों का रोप है कि खंड शिक्षक अदिकारी सिधौली सुरेंदर प्रिताब खुलयाम शिक्षकों से धनुगाही करते हैं उनके द्वारा बिना पैसा लिए कोई भी कारें नहीं किया जा रहा यहां तक कि टीसी काउंटर पर साइन करने के भी पैसे वसूले जाते हैं बहराल खंड शिक्षकों की मासिक्षक समिक्षा बैठक बुलाई गई थी जिसमें सभी शिक्षक उपच्षतित थे इस बैठक में शिक्षक संग सिधौली एकाई अध्यक्ष उमेज सिंग भी पहुँचे बैठक के दौरान जब खंड शिक्षा दिकारी ने उमेज सिंग पर नज़र पड़ी तो उन्होंने आग बबुला होते हुए पूछा जिसमें बैठक के दौरान खंड शिक्षा दिकारी और प्रात्मिक सिख्षक संग अध्यक्षवा अनिसिख्षक के बीच वाद विवाद हो रहा है किनका समय कराब हो रहा है मैं कराब कर दो कर दो जो है स्थिकें की मेटिंग रहा है क्या हो रहा है कि हमाएं को फिस हमारे एक से और हुं। अब अब मिटिंग हैंपर कर दिया और यह रहु है जा रहा है जा रहे हैं लिए परीड जाने हैं जब ख़गा रहे हैं आप तो जा लिए खगा रहे हैं आप आप भगा रहे हैं, अपमान कर रहे हैं, बेज़त कर रहे हैं और पूरे बलाग मेसेचिकों के साथ यही कर रहे हैं वीडियो में आपने देखा कि किस तरह बैठक के मद एक दूसरे के बीच दीखी नुपचोग जैसी ही हो रही है आरोप यह भी है कि खंड सिख्ष अधिकारी ने सिधौली प्रात्मिक सिख्षक संग एकाई अज्यक्ष उमेश सिंग को बैठक से निश्काशित कर दिया इसके बाद भी बैठक की अगली कारवाई शुरू हो सकेगी मामले में सिख्षक संग सिधौली एकाई अज्यक्ष उमेश कुमार सिंग का क्या कहना है आए पहले उसे सुन लेते हैं दिनांक 23 जुलाई को 8 बज कर 31 मिनट पर खंड सिच्छा अधिकारी महोदे ने मुझे फोन किया कि उमेश जी दो दिन बड़ा बलाक है एक साथ बैठने भर की विवस्था भी आरसी में नहीं है तो इसलिए दो दिन मीटिंग रख रहे हैं छे संकुल सौमवार को और पान संकुल मंगलवार को हमने कहा ठीक है सर उन्होंने कहा आप दोनों दिन उपस्तित रहिएगा 23 जुलाई को एक मिनट 13 सिकंड बात हुई है हमारी उखंड सिच्छा अधिकारी महोदे की कल मीटिंग हो गई आज जब हम लोग मीटिंग हाल में बैठे थे जैसे ही प्रवेश किया इन्होंने मुझसे कहा कि आप यहां कैसे हमने कहा आप ही ने तो कहा था उन्होंने कहा नहीं नहीं निकली आप बाहर जाईए आपको यहां किसने हमने कहा कि बियारसी आने में कोई प्रतिबंद है उन्होंने कहा प्रतिबंद किसी के लिए नहीं आप बाहर निकले आपको यहां मीटिंग हाल में नहीं बैठने देंगे तो हमने कहा क्यों नहीं बैठने देंगे तो उन्होंने कहा जाए जाकर के बियसे साहब से लिखित परमीशन लाइए कि आपको इस मीटिंग में सामिल कर तो हमने कहा तुरंत सर से कैसे परमीशन मिल सकती है यह मीटिंग आप कर लीजिए अगली बार से हम लोग परमीशन लेकर आएंगे तो उन्होंने कहा हम कुछ नहीं सुनना चाहते हम आप निकल यह बस यहां से कई अपसब्दों का प्रयोग किया और धंकी दी कि आपको नोकर करने देंगे निलम्बन करवा देंगे और हम जो ब्लाक में कर रहे हैं इसका जो भी विरोध करेगा उन सब पर कारवाई करा देंगे अब जो जो पर दोशी पाए जाते हैं तो इनके खिलाब कटिन से कटिन कारवाई हो उत्तर परदेश सरकार मानी मुख्यमंत्री जी की जीरो ट्रॉलरंस की नीत है और हमारे जो मुख्यां है महानिदेशक विजे किरनान जी उनका भी कहना है कि विभाग में कोई भ्रष्टाचार नहीं चलेगा जबकि खन सिच्छा अधिकारी महोदय दो चार छे लोगों को लगा के पूरा बिना पैसे का कोई काम नहीं करते और जो इनको पैसा नहीं देता उसका मानसी कुद पीड़न करते हैं बिद्याले में जाके पूरा पूरा दिन निरेचन करते हैं 15, 15, 15 साल के पुराने रजिश्टर देखते हैं और कहीं मान लीजे कोई वहहां 5 साल से है 10 साल पहले कहीं कटिंग मिल जाती है तो कहते हैं तुमारी फाइवार करभा देंगे ये कटिंग की है जो पान साल से वहां कारत है हमने जिला संग को जिला अधेजी को जिलाकारी समीत को आवगत करा दिया है आगे संघर्ष कि घोषणा जिलाकारी समीत द्वारा की जाएगी उमेश कुमार सिंग अध्यश प्राथमिक सिछख संग सिधाली खंड सिक्षक संग सिधॉली सुरिंदर प्रताब और प्रात्मिक शिक्षक संग सिधॉली एकाई अध्यक शुमेश गमार सिंग के की तीकी नोख जोक के बार शिक्षक संग के जला एकाई ने अब लड़ाई तेज करने संबध किया जाए अगर ऐसा नहीं किया जाता तो संग कड़ा संगर्स करेगा शिक्षक संग के जलाध्यक्ष रभीन दिक्षित मामले में आइंडिया से क्या बोले आप भी सुने ये विकास ये सिधोली का जो मामला है ये काफी दिनों से चल ला था वो सोच से समझी खंड सिच्चादिकारी की रंडित का हिस्सा था ये हम लोग समझ नहीं पाए और हमारे अध्यक सिधोली स्री उमेश यादो जी वहाँ पर एबियसे की बुलाने से पहुंस गए और मेन मामला ये है कि वहाँ के जो खाओ कमाओ नीत है उनकी उसका संगठन हमारा बिरोध कर रहा है अभी मैं आपको बताओं कि वर्तमान में जो सिच्चक का अंतर जन्रपदी में ट्रांसफर हुए उनके रिलीविंग के नाम पर बड़े पहिमाने पर पैसा लिया यहां तक कि सिधावली विकास चेत्रवे टीसी के नाम पर भी वसूली की जा रही है जिसका उत्तर बड़ेसी प्रात्मी सिचक संग बिरोध कर रहा है अभी हमने दो राउंड खंट सिचादिकारी और संगठन के मद इबारता भी कराई कि आईसी स्थिति ना पैदा करिये ताकि हम लोगों का टकराव का मार हो लेकिन उनकी चाल में कोई परवर्तन नहीं आया जिसकी सूचना हमने जिला बेसिक चादिकारी महोदे को भी दी है और जो आज की घटना है जिसकी जितनी निंदा की जाए कम है कि उन्होंने पूरे सिचक समाज को जो अपमानित करने का काम किया है उनकी चुनवति को उत्तरबदी सी परात्मी सी चकसंग सुईकार करता है और मैं जिला प्रसासन से और जिला बेसिक चादिकारी से मांग करता हूँ कि इनके किये गे कारियों की निस्पस जांच कराई जाए और जब जांच वद में इनको ततकाल विकास्षे सिधोली से हटाया जाए और यद इसमें किसी प्रकार की लिपा पोती की गई तो निश्चित रूप से जनपस सीतापूर में एक बहुत बड़े आंदोलन की घोसना की जाएगी जिसका संपन उत्तरदाईत जिला प्रसासन और जिला बेशिक चादिकारी का होगा प्रकरण में एक खंड सिक्षा अदिकारी सुरेंदर प्रताथ सिंग का कहना है कि प्रात्मिक सिक्षक संपसिधौली के अध्यक्ष उमेज कुमार सिंग जिस विद्याले में तैनात है वहां की बैठक एक दिन पूर्व सुमवार को हो चुकी है जिसमें उन्होंने बाकाइदा भाग लिया था फिर इसके बाद दूसरे दिन अन्य विद्याले की बैठक बुलाई गई उसमें भाग लेने का क्या आउचेत था प्रादमिक सिक्षक संग अजग्ष इस बात का दबाव बना रहे थे कि वो सभी मंच साजा करेंगे जिस पर मैंने मना किया तो सिक्षकों को लेकर बैठक से बाहर निकल गए B.E.O. ने आइंडिया को फोन पर बता कि उन्होंने मामले की जानकारी बियस्ते को दे दी थी जो भी बैठक होगी उस शास्त्रादेश के अनुसार ही संपन कराई जाएगी संग के गंभीर आरोपों को लेकर कहा कि उनके पास रिकॉर्डिंग है जरूरत पड़ेगी तो अपना साक्ष प्रश्तूत करेंगे जेया सिंग इंसिट्यूट ओफ फामिसी पारा सराएं धोंदी लहरपुरोट सीतापुर सत्य दो हजार टेश चोविस के लिए प्रवेश प्रारंब दीफार्म बीफार्म पीजी डिप्लोमा इन जोनलिजम और मास कम्मिनिकेशन सेट मार जैपुरिया स्कूल महमुदाबाद नर्सी से कक्षा बारातर सत्र दो हजार टेश चोविस के लिए प्रवेश प्रारंब सुनहरे इवं प्रतियोगी भवश की ओर बढ़ते कदम सपनों को साकार करने का संकल 31 जुलाई 2023 तक एड्मीशन शुल्क पूर्नित्या माफ खबर आपकी नजर हमारी देखते रहे आई इंडिया